आज महाराष्ट्र में सत्ता की नई सुबह हो रही है जो कि शाम को होगी, यानी सूर्यास्त के साथ छह बजकर चालीस मिनट पर उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री की शपथ लेंगे। शिवाजी पार्क में शपथ ग्रहण की भव्य तैयारियां चल रही हैं। उद्धव के साथ छह मंत्री शपथ ले रहे हैं। लेकिन बड़ा सवाल डिप्टी सीएम को लेकर बना हुआ है। अजीत पवार का नाम शपथ लेने वाले मंत्रियों में नहीं है। छगन भुजबल या जयंत पाटिल के डिप्टी सीएम बनने को लेकर भी तस्वीर साफ नहीं है। इस बीच संजय राउत का एक बयान आया है। संजय राउत ने कहा है कि डिप्टी सीएम एनसीपी से तो होगा, लेकिन कौन होगा ये एनसीपी को ही तय करना है।
अशोक चौहान जी हो या और कोई हो, जब सरकार में शामिल होने जा रही है तो अचानक ईडी की फाइल ऊपर होती है।
जी
ये तो मैं कहता हूं, एक महीने तक ये सब हथकंडे अपनाए गए। उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व में सरकार न बने, इसलिए राष्ट्रपति भवन से राजभवन तक और सीबीआई से लेकर ईडी तक सभी का इस्तेमाल किया, लेकिन इस सभी को हमने मात देकर ये पूरे देश से मेहमान आएंगे, अक्रॉस the party line सब नेता आएंगे और इस ऐतिहासिक क्षण के साक्षीदार बनेंगे।
जी सर, अजीत पवार जी को डिप्टी सीएम का पद दिया जाएगा, आपको एतराज है इसको
सर, आपण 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 ट्वीट केलंय.
मुझे मालूम नहीं, मुझे मालूम नहीं, वो उनका पार्टी का मामला है।
लेकर?
शरद पवार साहब इस महाआघाड़ी के सबसे बड़े नेता है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख है। अजीत पवार जी को या और किसी को उनके पार्टी में कौन सा पद देना है या नहीं देना है, उस बारे में सिर्फ पवार साहब ही निर्णय ले सकते हैं।
सर, आप- आपण- आपण ट्वीट
सर, आदित्य ठाकरे जी को कोई अहम पद दी जाएगी? आदित्य ठाकरे आदित्य ठाकरे जी को कोई अहम पद दी जाएगी?
अशोक अशोक चव्हाण यांची ईडीची चौकशी सुरू होते.
उनकी भूमिका क्या होगी इसमें?
कोणाची?
अशोक चव्हाण.
आदर्श घोटाळा पुन्हा एकदा
ते आता असं आहे की केंद्राच्या ताब्यात ज्या संस्था आहेत त्याचा गैरवापर पुन्हा केला जाईल. खरं म्हणजे कालपर्यंत जे सत्ताधारी होते त्यात अनेक लोक असे आहेत की त्यांच्यासुद्धा चौकशा ईडी किंवा सीबीआय मार्फत व्हाव्यात अशा प्रकारचे काही पुरावे आलेले आहेत असतात. पण उद्धव ठाकरे यांनी स्पष्ट सांगितलं, आम्ही सुडाचं राजकारण करणार नाही. तुम्ही चौकशांचा किती ससेमिरा लावलात, तुम्ही कितीही अडथळे आणले तरी उद्धव ठाकरे यांच्या नेतृत्वाखालील हे जे सरकार आहे त्याला अजिबात तडा जाणार नाही. आम्ही संकटांवर मात करू आणि हे सरकार टिकवू.
सर, मो-
जाणून केलं जातंय सर?
हिंदी में ही जानना चाहेंगे कि अशोक चौहान जी पर ई डी की कार्रवाई की जा रही है, उस पर क्या
मोदींना मोदींना आपण निमंत्रण दिलंय, तर येतील असं वाटतंय का?
देखिए, अचानक ये कैसा आ गया?
कहेंगे? जी
अशोक चौहान जी हो या और कोई हो, जब सरकार में शामिल होने जा रही है तो अचानक ई डी की फाइल ऊपर होती है।
जी
ये तो मैं कहता हूं, एक महीने तक ये सब हथकंडे अपनाए गए। उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व में सरकार न बने, इसलिए राष्ट्रपति भवन से राजभवन तक और सी बी आई से लेकर ई डी तक सभी का इस्तेमाल किया, लेकिन इस सभी को हमने मात देकर ये सरकार बनाई है और ये सरकार पूरे पाँच साल चलेगी।
जी
आप किसी भी एजेंसी का गैर कानूनी इस्तेमाल करें।
सर, कहीं ना कहीं।
कहते हैं कि दुश्मन से भी ज्यादा शिद्दत से दुश्मनी वो निभाता है जो कभी पुराना दोस्त रहा हो। संजय राउत जो सारी बातें कह रहे हैं वो कड़वाहट कोई नई नहीं है बीजेपी और शिवसेना के बीच। फर्क सिर्फ इतना है कि चंद दिनों पहले तक एक साथ थे, अब एक साथ नहीं है। मातोश्री से इस समय हमारे संवाददाता दिव्येश हमारे साथ जुड़ रहे हैं। दिव्येश, जाहिर है कि तीनों पार्टियों के लिए बड़ी चीज है कि महाराष्ट्र में उनकी सरकार बन रही है, लेकिन सबसे बड़ी बात शिवसेना के लिए, क्योंकि उनकी तरफ से ही एक मांग रखी गई थी मुख्यमंत्री की। अब बीजेपी ने सही, बाकी दो पार्टियां समर्थन कर रही हैं और आखिरकार उनका मुख्यमंत्री बन रहा है, और वो भी ठाकरे परिवार का एक सदस्य पहली बार।
श्वेता, आपको बता दें कि जो बातचीत में मनमुटाव रहा बीजेपी और शिवसेना के बीच, जब से इस इलेक्शन के रिजल्ट आए थे, जब से महाराष्ट्र के इलेक्शंस हुए और उनके रिजल्ट्स आए, और ये साफ दिखाई दे रहा था कि बीजेपी और शिवसेना को सारे सीट मिले थे। वो जो मैजिक नंबर था एक सौ चौवालीस, एक सौ पैंतालीस का, उससे ज़्यादा सीटें थी उनके पास, वो सरकार बना सकते हैं। तब एक मुद्दा लेकर शिवसेना सामने आई कि मुख्यमंत्री शिवसेना का होगा। उन्होंने ये तक हवाला दिया कि अन्य कहीं कई स्टेट्स में, अन्य कई प्रांतों में जहां पर बीजेपी ने हाथ मिलाया है वहां की पार्टियों के साथ, वहां पर मुख्यमंत्री उस प्रदेश के उस रीजनल पार्टी के हैं, तो यहां पर भी शिवसेना का मुख्यमंत्री होना चाहिए।
हम्म
बीजेपी ने साफ साफ कह दिया कि ऐसी कोई भी बात नहीं हुई थी और इसी बात को लेकर मनमुटाव इतना बढ़ गया कि राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस पार्टी के साथ शिवसेना ने हाथ मिलाया और ये सरकार अब बनाने जा रहे हैं। और uddhav thackeray मुख्यमंत्री होंगे, पहले ठाकरे परिवार के पहले ऐसे सदस्य होंगे जो मुख्यमंत्री बनेंगे, या एक तरीके से कहिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिटिकल पोस्ट, एक पॉलिटिकल कुर्सी को अपनाएंगे और उस पर बैठेंगे।
वाकई
इससे पहले हमेशा से शिवसेना वो पार्टी रही जो कि रिमोट कंट्रोल की तरह आ, सरकार चलाती थी। जब हमने देखा था मनोहर जोशी और नारायण राणे मुख्यमंत्री थे, वो दोनों ही शिवसेना में थे, पर उसका रिमोट कंट्रोल हमेशा बाला साहब ठाकरे के पास रहता था।
अब uddhav thackeray खुद मुख्यमंत्री बनकर उस कुर्सी पर बैठने जा रहे हैं।
रिमोट कंट्रोल वहां से निकल गया है और पहुंच गया है शरद पवार के पास।
श्वेता।
किस तरीके से अभी तक सरकार गठन की कवायद चली है, ये शरद पवार ने ही रिमोट कंट्रोल किया है, लेकिन आगे सरकार कैसे चलेगी वो अभी देखना होगा। हमारे साथ इस समय शिवाजी पार्क से अशोक सिंघल और चित्रा त्रिपाठी दोनों जुड़े हुए हैं। चित्रा, दिल्ली से आप पहुंच गई हैं मुंबई शपथ ग्रहण समारोह को कवर करने के लिए, और वहां जो तैयारियां हैं वो भी बताया जा रहा है बहुत भव्य स्तर पर की जा रही हैं।
आ, बिल्कुल सही कहा श्वेता आपने। देखिए पूरी तरह से दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है शिवाजी पार्क को। मैं उस मंच पर मौजूद हूं जहां पर शपथ ग्रहण समारोह आज शाम को होना है। आ, यहां पर तैयारियां, बड़ी सी स्क्रीन लगाई जा रही है। दो मंच बनाए गए हैं, एक मंच पर वो गणमान्य लोग होंगे जो शपथ लेंगे, उसके साथ यहाँ के जितने भी क्षेत्रीय दलों के बड़े नेता हैं उनकी मौजूदगी होगी। जिस पर इस वक्त जिस मंच पर मैं खड़ी हूँ, मेरे ठीक बगल में बाईं तरफ दूसरी दूसरा मंच बनाया जा रहा है, जो बाहर से नेता आ रहे हैं वहां पर उनको जगह दी जाएगी। दिलचस्प श्वेता एक और बात है, अलग अलग हिस्सों में होते हुए मैं शिवाजी पार्क पहुंची हूं मुंबई के, और ज्यादातर जगहों पे या तो शिवसेना के झंडे लहरा रहे हैं या तो कांग्रेस पार्टी के, दोनों बिल्कुल अगल बगल। अपने आप में ये एक ऐसी तस्वीर है जो बदलती हुई राजनीति को यहाँ पर बताने के लिए काफी है। फिलहाल शिवाजी पार्क की मैं तस्वीरें दिखाना चाहूंगी आपको। बता दें यहाँ पर जो अथॉरिटी के लोग हैं, जो लोग ये पूरी व्यवस्था संभाल रहे हैं, उनसे मेरी बातचीत हुई है। मैंने इन इंतजामों को लेकर उनसे सवाल पूछे तो उनका ये कहना है कि यहाँ पर तकरीबन पच्चीस हजार से तीस हजार के बीच कुर्सियां लगाई जा रही हैं और सत्तर से अस्सी हजार लोगों के जुटने की संभावना जताई जा रही है। ये पूरा का पूरा मैदान जो कि शिवसेना के राजनीतिक इतिहास को अपने आप में समेटा हुआ है, क्योंकि जितने भी बड़े और भव्य प्रोग्राम शिवसेना के हुए हैं वो इसी मैदान में हुए हैं। देखिए कुर्सियां चारों तरफ बिछाई जा चुकी हैं, पीछे का हिस्सा खाली है, वहां पर भी कुर्सियां लगातार लगाई जा रही हैं और शिवसैनिक भी आने शुरू हो गए हैं। अगर शिवाजी पार्क के बाहर की मैं बात कर लूं, चूंकि मैं बाहर से होकर अंदर जब आ रही थी, वहां पर बड़े बड़े होर्डिंग्स और पोस्टर लगाए गए हैं, जिसमें एक तरफ शिवसेना के बड़े चेहरों बाला साहब ठाकरे, uddhav thackeray, आदित्य ठाकरे, रश्मि ठाकरे, इन लोगों के चेहरे हैं। तो उसी पोस्टर में जगह दी गई है शरद पवार को भी, सोनिया गांधी को भी, कांग्रेस और एन सी पी के भी बड़े नेताओं को भी। अजित पवार की भी कुछ तस्वीरें और होर्डिंग्स हमने बाहर देखी हैं। आपने शाम को देखा था एन सी पी के कुछ कार्यकर्ताओं की ओर से अजित पवार को डिप्टी सी एम बनाए जाने को लेकर किस तरह से नारेबाजी की जा रही थी। हालांकि वो डिप्टी सी एम नहीं बनेंगे, ये तस्वीर भी अब लगभग साफ हो रही है, क्योंकि छगन भुजबल और एन सी पी से दूसरे जयंत पाटिल जी यहाँ पर शपथ लेंगे आज शाम को। लेकिन कुल मिलाकर तैयारियों का जो भव्य स्वरूप दिया जा रहा है वो एक तरफ भारतीय जनता पार्टी यानी कि अपने दुश्मन को दिखाने के लिए कि देखिए हमारी तैयारी किस तरह से है, महाराष्ट्र की राजनीति को लेकर अब हम आगे कैसे बढ़ेंगे। और ये पहली बार है जब ठाकरे परिवार से खुद uddhav thackeray मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं, तो कम से कम शिवसेना इसमें कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। और इसी वजह से यहाँ पर हर एक भव्यता दी जा रही है। यहाँ पर सांस्कृतिक झलक भी हमें देखने को मिलेगी जब शाम को ये पूरी तैयारी हो जाएगी।
जी, हालांकि बड़ा सवाल यही हो जाता है कि जब जब शिवसैनिक एकजुट होते हैं, एक साथ होते हैं, कहीं पर किसी समारोह को मना रहे होते हैं, तो वो भगवा पताकाएं लहरा रही होती हैं और जय शिवाजी के नारे होते हैं।
क्योंकि यहाँ के लोगों ने ज्यादा बातचीत नहीं की, उन्होंने कहा।
कांग्रेस और एन सी पी का जश्न जरा अलग होता है। आज शिवाजी पार्क का नजारा क्या होगा ये छह बजकर चालीस मिनट पर पता चलेगा। लेकिन बड़ी खबर ये हम आपको इस समय दिखा रहे हैं कि शपथ ग्रहण में सोनिया गांधी जाएंगी या नहीं जाएंगी, ये सवाल उनसे पूछा गया। उन्होंने कहा है कि अभी तय नहीं किया है। कल रात पहुंचे थे आदित्य ठाकरे बाकायदा न्योता देने के लिए। पहले फूल उन्हें भेंट किए, उसके बाद एक खत उन्हें सौंपा, जिस खत में यह लिखा हुआ था कि आइए हमारे शपथ ग्रहण का हिस्सा बनिए। आभार भी उन्हें प्रकट किया गया था, क्योंकि इससे पहले ही, इस चिट्ठी को देने से पहले भी आदित्य ठाकरे ने सार्वजनिक तौर पर कहा था कि वो सोनिया गांधी को शुक्रिया कह रहे हैं। लेकिन आदित्य ठाकरे सोनिया गांधी से भेंट करके आए हैं और आज जब सोनिया गांधी से पूछा गया है कि क्या आप जाइएगा महाराष्ट्र, क्या आप मुंबई जाएंगी, शिवाजी पार्क में उस समारोह का हिस्सा बनेंगी, उन्होंने कहा अभी तय नहीं किया है। और दरअसल अभी तो समय है, क्योंकि अभी दस बजकर लगभग नौ मिनट हो रहे हैं और शाम छह बजकर चालीस मिनट का वक्त मुकर्रर है। हमारे साथ अशोक सिंघल भी जुड़े हुए हैं। अशोक जी, ये छह बजकर चालीस मिनट है, ये कोई मुहूर्त है या फिर लॉजिस्टिकली इसे तय किया गया?
देखिए श्वेता, मैं आपका सवाल तो नहीं सुन पाया हूं, लेकिन मेरे साथ यहाँ पे शिवाजी पार्क में लोग आ, कुछ कार्यकर्ता शिवसेना के आ गए हैं।
हिंदू हृदय सम्राट सरसेनापती मान्य बाळासाहेब ठाकरे यांचा।
देख सकते हैं कि उत्साहित हैं काफी लोग। शिवसेना के आ, परिवार से uddhav thackeray मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं।
कोण आला रे, कोण आला?
पहला ठाकरे परिवार से कोई मुख्यमंत्री बनने जा रहा है, क्या रिएक्शन है सैनिकों का?
हमको पूरा महाराष्ट्र स्टेट नहीं, पूरा ऑल इंडिया देख रहा होगा कि आज का दिन हमारे लिए इतना खुशी का दिन है। दिवाली में इतने फटाके नहीं बजाए, आज इतने बजाएंगे हम।
अचलपुर से उनका जो आजोड़ है बाला साहब ठाकरे का, बाला साहब ठाकरे अचलपुर अमरावती जिले का अचलपुर तालुका है, वहाँ पे रह चुके हैं और वहाँ से हम सैकड़ों कार्यकर्ता यहाँ पर आए हैं। हमको यही देखना है कि आज शिवसेना का मुख्यमंत्री उद्धव साहब बन रहे हैं। हमको सब खुशी हो रही है, शिवसैनिकों को खुशी हो रही है कि आज शिवसेना शेतकरी के साथ में है। शिवसेना शिवसेना पक्ष प्रमुख उद्धव साहब ठाकरे शेतकरी के शेतकरी के लिए हितचिंतक है और आज वो संपूर्ण कर्ज माफी हमारे लिए करने वाले हैं। तभी सब शेतकरी बांधव वह उधर अमरावती जिले से बहुसंख्य लोगों से यहाँ पे आ रहे हैं।
इनको अभी से उम्मीद है कि किसानों की कर्ज माफी की घोषणा आज करने वाले हैं uddhav thackeray.
हिंदू हृदय सम्राट सरसेनापती मान्य बाळासाहेब ठाकरे यांचा।
इनको दूर दूर से लोग आए हैं क्योंकि शिवसेना का मुख्यमंत्री बहुत साल के बाद बनने वाला है, उत्साहित है और खासतौर से ठाकरे परिवार से पहला व्यक्ति मुख्यमंत्री बनने जा रहा है।
अशोक जी, ये भी पूछिए कि क्या ये चाहते हैं आदित्य ठाकरे को भी कोई मंत्री पद मिले अपने पिता के कैबिनेट में?
आप लोग ये चाहते हैं कि उद्धव आदित्य ठाकरे क्योंकि विधायक बन चुके हैं, उनको भी सरकार में शामिल करके मंत्री बनाना चाहिए?
सर आदित्य साहब ये अभी उद्धव साहब तो सीएम बनने वाले हो गए, तो अभी वो विधायक फर्स्ट टाइम आ गए ना विधान भवन में, तो वो नए हैं, अभी पाँच साल जो साहब बोलेंगे वैसा काम करेंगे।
नहीं बनना चाहिए उनको मंत्री आदित्य ठाकरे को, क्योंकि पिता मुख्यमंत्री बन रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, शिक्षा मंत्री उनको बनना चाहिए, क्योंकि वो उन्होंने युवक सेना के माध्यम से युवकों के लिए शिक्षा के बारे में बहुत काम किया है, वो इसलिए उनको शिक्षा मंत्री बन मंत्री बनना।
क्यों शिक्षा मंत्री बनना चाहिए? देख सकते हैं कि लोगों की अपनी एक राय है, शिक्षा मंत्री बनना चाहिए। उनका कहना है कि शिक्षा के क्षेत्र में रुचि भी है और जुड़े रहे हैं उससे, इसलिए बाप मुख्यमंत्री और बेटे को शिक्षा मंत्री बनाना चाहिए। लेकिन आप देख सकते हैं, मैं अगर आपको दिखाऊं, मेरे कैमरामैन आपको क्या नज़ारा है, यहाँ पे काफी कार्यकर्ता जुट गए हैं अभी से और अभी भी तैयारियां चल रही हैं। एक मंच, किला नुमा मंच है जो महाराजा शिवाजी का किला हुआ करता था, उसी के आकार का ये मंच बनाया गया और ऊपर शिवाजी महाराज की प्रतिमा आपको दिखाई देगी, ठीक उसके आगे ये मंच है, किले किला नुमा बनाया गया है और उसके बगल में ठाकरे साहब की स्मृति स्थल है और शिवाजी पार्क का एक अपना खास महत्व है, जैसे पहले भी बताया था हमने। लेकिन अभी भी तैयारी चल रही है क्योंकि छह बज के चालीस मिनट पे शपथ ग्रहण समारोह है और रात भर दिन भर पूरा कार्यक्रम हुआ, कुर्सियां भी बिछाई जा रही हैं और पुलिस अधिकारी, दूसरे बी एम सी के अधिकारी बार बार आकर के यहाँ जायजा ले रहे हैं कि कहाँ तक अभी ये तैयारियां पहुंची है, कितनी कमी है यहाँ पे बची है और क्या क्या किया जा सकता है। और बाहर खास बात और बता दूं मैं आपको, तीनों पार्टियों के झंडे, भगवा और कांग्रेस और एन सी पी के झंडे पूरे शहर में, मुंबई शहर में आपको जगह जगह पर दिखाई देंगे, जो कि एक अपने आप में अलग चीज दिखाता है कि एक गठबंधन, और कहा तो बी जे पी और शिवसेना का तीस साल तक गठबंधन रहा, लेकिन एक नया गठबंधन, नए बैनर, पोस्टर और झंडे दिखाई दे रहे हैं पूरे शहर में।
शपथ ग्रहण तो आज हो जाएगा, लेकिन शिवसेना, एन सी पी, कांग्रेस गठबंधन के लिए यह कांटों का ताज साबित होगा, या अगर uddhav thackeray के शब्दों में कहें तो कीलों वाली कुर्सी। जब से यह गठबंधन बना है, बी जे पी बार बार यही कह रही है कि खिचड़ी सरकार आखिर कब तक चलेगी।
मैराथन कोशिशों के बाद आखिरकार शिवसेना, एन सी पी और कांग्रेस का सपना पूरा होने वाला है। लेकिन यकीन मानिए, अपने वैचारिक विरोधी एन सी पी और कांग्रेस के सहयोग से शिवसेना सुप्रीमो uddhav thackeray के सिर पर सजने वाला ताज पहनने वाले फूलों का नहीं, कांटों का साबित होने वाला है।
ये अपने आप को विकास गठबंधन कहते हैं, बट सच्चाई में ये महामिलावटी अगाड़ी है और ये मिलावट वाली चीज़ बहुत लंबे समय तक नहीं चलती है, ये सेहत के लिए हानिकारक होती है। तो इसलिए आ, ये सरकार जो है केवल अपने स्वार्थ के लिए जो किया गया जो गठबंधन है वो लंबी नहीं चलने वाली है।
जी हां, यही वो आशंका है जो सबसे बड़ी चुनौती के रूप में तीनों दलों के गठबंधन महाविकास अघाड़ी के सामने खड़ी है। उद्धव का शपथ ग्रहण भी नहीं हुआ है और सवाल पूछे जा रहे हैं कि कितने दिन चलेगी सरकार।
अब ये सरकार पाँच साल चलेगी सर, आपको उम्मीद है?
हंड्रेड परसेंट बिल्कुल चलेगी।
गठबंधन के नेता कुछ भी दावा करें, लेकिन देश के सामने कर्नाटक का उदाहरण है। महाराष्ट्र की तरह ही पिछले साल येदियुरप्पा ने सरकार बनाई थी, लेकिन विश्वास मत साबित नहीं कर पाई। इसके बाद जे डी एस कांग्रेस की गठबंधन सरकार बनी, लेकिन कुमार स्वामी चौदह महीने से ज्यादा सरकार नहीं चला पाए। तो क्या uddhav thackeray एन सी पी और कांग्रेस की मदद से पांच साल सरकार चला पाएंगे? खासकर ये देखते हुए कि एन सी पी और कांग्रेस की महाराष्ट्र की सियासत में अपनी महत्वाकांक्षाएं हैं। यही नहीं, तीनों दलों को पूरे पांच साल तक अपने विधायकों को बचाए रखने की भी चुनौती होगी, क्योंकि सत्ता की मलाई ना मिलने से नाराज विधायक कब किधर का रुख कर लें, कहना मुश्किल है।
मी आता नाव घ्या, मी जितेंद्र सतीश आव्हाड राहणारा, आपल्या मतदारसंघाचं नाव घ्या, या पक्षाचा म्हणजे कुठल्या?
नई सरकार के सामने अगर चुनौती पांच साल तक स्थिर सरकार देने की है तो मंत्रिमंडल का गठन भी कम मुश्किल भरा नहीं। हर दल अपने पास मलाईदार विभाग रखना चाहेगा। हर दल के बड़े नेताओं की अपनी महत्वाकांक्षा होगी। ऐसे में उनके अहम को संतुष्ट करना चुनौतीपूर्ण होगा। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के बावजूद विचारधारा के टकराव को टालना भी कम चुनौतीपूर्ण नहीं होगा। क्योंकि तीनों दल सूबे में अपना प्रभाव बढ़ाना चाहते हैं, ऐसे में आगे भी टकराव की आशंका बनी रहेगी। और सबसे बड़ी चुनौती कि अजीत पवार का क्या होगा। अजीत पवार रातों रात पाला बदलकर अपना रंग दिखा चुके हैं। ऐसे में जब वो दोबारा लौट आए हैं और शरद पवार ने उन्हें माफ भी कर दिया, तो बड़ा सवाल यह है कि उन्हें क्या जिम्मेदारी मिलेगी। विद्या और पंकज उपाध्याय के साथ कमलेश सुतार, मुंबई, आज तक।
मुंबई का शिवाजी पार्क गवाह बनेगा uddhav thackeray के शपथ ग्रहण का। यूं भी शिवाजी पार्क का इतिहास लंबा रहा है। शिवाजी पार्क में ही उन्नीस सौ छियासठ में बाला साहब ठाकरे ने शिवसेना की नींव रखी थी। शिवाजी पार्क में ही हर साल दशहरा में बाला साहब ठाकरे शिव सैनिकों को संबोधित करते थे। आज पिता की विरासत को वहीं से आगे बढ़ाएंगे उनके बेटे उद्धव।
माझ्या प्रत्येक शिवसैनिकाच्या हातामध्ये मला स्टेनगन द्यावीच लागेल. जिथून मिळेल तिथून मी घेईन, पण मात्र त्या शत्रूशी मुकाबला केल्याशिवाय स्वस्थ बसणार नाही.
मुंबई के शिवाजी पार्क से जब बाल केशव ठाकरे कुछ बोलते थे तो पूरा महाराष्ट्र, पूरा देश उसे सुनता था। शिवसेना के संस्थापक बाला साहेब की जुबां से निकला एक एक शब्द शिव सैनिकों के लिए मानो ब्रह्म वाक्य होता था। शिवाजी पार्क से अपने कार्यकर्ताओं के लिए निकला उनका एक एक आदेश उनके लिए कानून के समान होता था।
आज शिवाजी पार्क फिर से सुर्खियों में है। आज शिवाजी पार्क में फिर से इतिहास रचा जाने वाला है। uddhav thackeray शाम छह बजकर चालीस मिनट पर इसी शिवाजी पार्क से महाराष्ट्र के अठारहवें मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। तैयारी जबरदस्त है, क्योंकि हर शिव सैनिक चाहता है कि पार्टी सुप्रीमो का शपथ ग्रहण अद्भुत, अविश्वसनीय और अकल्पनीय हो।
ये शिवसेना के लिए, शिवसेना के कार्यकर्ताओं के लिए आज शिवसेना के मुख्यमंत्री उद्धव जी ठाकरे हो रहे, बहुत बड़ा दिन है। और
से चलता था उस हिसाब से, हालांकि अगर हम ऐतिहासिक तौर पर जाएं तो बहुत सारे सवाल भी इसके इस मंच पर उठ सकते हैं, लेकिन इतना समझिए कि मराठी मराठा अस्मिता की अगर बात होती है तो उसका आपको पूरा पूरा यहां पर निर्वाह इस शपथ ग्रहण के दौरान नजर आएगा, क्योंकि एक तो शरद पवार जिन्होंने पूरी तरीके से रचा कि कैसे ये सरकार संभव हो पाए, अलग अलग विचार, अलग अलग धाराएं, अलग अलग विचारधाराएं एक साथ आ पाए। चित्रा हमारे साथ और जानकारी के साथ मौजूद हैं। बताइए चित्रा, मंच की तस्वीर हम देख रहे हैं, शनिवार वाड़ा का प्रतिबिंब वहां पर देख रहे हैं और उसके साथ ही विशिष्ट अतिथियों का इंतजार भी।
देखिए श्वेता, इस सेट को लेकर बार बार तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिर इसको भव्य रूप देने की तैयारी कैसी है, किस तरह का रहने वाला है uddhav thackeray का मंच, जहां पर आज शाम साढ़े छह बजे के आसपास वो शपथ ग्रहण छह बजकर चालीस मिनट पर लेते हुए दिखाई देंगे। नितिन देसाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बॉलीवुड में तो न जाने कितने सेट इन्होंने डिजाइन कर दिए हैं जिसकी भव्यता हमने बड़ी स्क्रीन पर देखी है, लेकिन आज जब रील से रियल लाइफ की बारी आती है तो फिर ये बताइए क्या बनाने जा रहे हैं आप uddhav thackeray के लिए, जिस मंच से आज uddhav thackeray मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं? नितिन जी,
छत्रपति शिवाजी महाराज जो महाराष्ट्र के आराध्य दैवत है, उनके ही इस शिवतीर्थ पे जब ऐसे कुछ महाराष्ट्र की छवि लोगों के सामने आपके माध्यम से लानी है, क्योंकि यहाँ पे लाखों लोग आने वाले हैं, लेकिन आपके माध्यम से करोड़ों लोग भारत में, हिंदुस्तान में नहीं तो विदेशों में इसको देखने जा रहे हैं। तो उसी तरह से प्रयास यह है कि जैसे राजा शिव छत्रपति महाराज का कोरोनेशन हुआ था, जिस तरह से उन्होंने शपथ ली थी लोगों के सामने, लोगों ने
जैसे शिवाजी महाराज ने शपथ ली थी लोगों के सामने, उस तरह की भव्यता आप देने जा रहे हैं आज इस मंच को।
उनके समय के हिसाब से जो हुआ था और अभी के समय के हिसाब से उनकी कल्चरल और टेक, जो चीज़ें रखते हैं, एक टेक्निकल चीज़ों को हम लोग ऐड करते हुए उसी रूप का भव्यता
ये बड़ी सी स्क्रीन अलग से लगाएंगे आप।
यस, मतलब इसमें प्रयास है कि महाराष्ट्र के अलग अलग जो गढ़ किले हैं और जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें जो है जो महाराष्ट्र को प्रदर्शित करती है, उनको यहाँ पे करने का।
और मैं जरा आपको पीछे लेकर आना चाहूंगी, आप लोग थोड़ा किनारे हट जाइए। मैं चाहूंगी कि हमारे दर्शकों को बताइए ये जो चीजें लगाई जा रही हैं इसका क्या महत्व है, क्यों आ, आ, आप इस मंच पर आ, इन चीजों को इतनी महत्ता क्यों दे रहे हैं?
ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। ये इसको राजमुद्रा कहते हैं। जब छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक हुआ था, कोरोनेशन हुआ था, उस वक्त से ये राजमुद्रा प्रचलित हुई और उसके बाद एक मान्यता थी कि जो महाराष्ट्र बहुत सालों से पारतंत्र में था, एक ऐसा राजा आया जिसने महाराष्ट्र को स्वतंत्र किया था। इसलिए आज अभी भी अनेक महाराष्ट्र के लोग छत्रपति शिवाजी महाराज को मानते हैं, अनेक देश के लोग, क्योंकि फर्स्ट टाइम जिन्होंने गोरिल्ला टेक्निक यूज़ की, फर्स्ट टाइम उन्होंने रैयत के लिए काम किया। तो इसी मंच से मुख्यमंत्री साहब अपना भी जब विजन देंगे तो उस विजन में महाराष्ट्र की संकल्पना क्या है, उनका रैयत के बारे में लोगों के प्रति एक अपना संबंध क्या है।
मतलब बिल्कुल शिवाजी महाराज का जो ऑरा रहा है वही उसी तरह का संदेश लोगों के बीच जाए, वो तैयारी आप लोगों की ओर से की गई है। अब बताइए, जिस कुर्सी पर बैठेंगे uddhav thackeray, क्या वो भी सिंहासन की तरह से होगा या वो साधारण कुर्सी होगी?
नहीं, उद्धव जी बहुत ही अच्छे कलाकार, अच्छे सामान्य ऐसे व्यक्ति है। उन्होंने अपने देश के लिए, महाराष्ट्र के लिए कुछ करने का सोचा है। उनका कोई ऐसा ये नहीं है कि वो सिंहासन पे बैठना।
नहीं, मतलब।
जय शिवाजी के नारों के बीच आज uddhav thackeray महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि महाराष्ट्र में सियासी उठापटक को लेकर सोनिया गांधी ने बीजेपी पर हमला बोला है। उन्होंने आरोप लगाया है कि बीजेपी ने राज्यपाल की मदद से गठबंधन तोड़ने की कोशिश की है। दरअसल अभी तक जो बीजेपी की तरफ से आरोप लगाए जा रहे थे तीनों पार्टियों पर कि बेमेल गठबंधन बनाया जा रहा है केवल सत्ता के लिए, तो अब ये तीनों पार्टियां, क्योंकि कुछ देर पहले संजय राउत की तरफ से भी यही बयान आया था कि राष्ट्रपति से लेकर राज्यपाल तक और सारी जो ईडी हो चाहे सीबीआई हो, सबके जरिए कोशिश की गई कि किसी तरीके से यह सरकार न बने। अब सोनिया गांधी इस बात को कह रही हैं कि बीजेपी का जो झूठ है उसका पर्दाफाश हुआ है और बीजेपी के इशारे पर राज्यपाल ने यह सब कुछ किया था। बीजेपी के झूठ का हम पर्दाफाश करेंगे, सोनिया गांधी ने ऐसा कहा है। तस्वीरें जो आप देख रहे हैं वो आदित्य ठाकरे जब उन्हें निमंत्रण देने के लिए गए थे शपथ ग्रहण की कल रात, वो देख रहे थे। और साथ में अभी तक सोनिया गांधी की तरफ से यह स्पष्टीकरण नहीं आया कि जाएंगी कि नहीं। उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा अभी तय नहीं किया है। सोनिया गांधी का यह बयान शपथ ग्रहण से ठीक पहले आया है। आपको बता दें कि मुंबई में शाम छह बजकर चालीस मिनट पर uddhav thackeray महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे और उसी समय से शुरू हो जाएगा ठाकरे राज। महाराष्ट्र के इस नए सियासी सफर की शुरुआत होगी मुंबई के ऐतिहासिक शिवाजी पार्क से, जहां करीब सत्तर हजार लोगों के पहुंचने की संभावना है।
उद्धव साहेब आगे बढ़ो, उद्धव साहेब आगे बढ़ो।
आवाज कुणाचा?
मी उद्धव बाल केशव ठाकरे। जी हां, आज शाम छह बजकर चालीस मिनट पर मुंबई के ऐतिहासिक शिवाजी पार्क से यही आवाज गूंजने वाली है। महाराष्ट्र की बागडोर आज से uddhav thackeray संभालेंगे। एक ऐसी जिम्मेदारी जिसके बारे में शायद खुद uddhav thackeray ने नहीं सोचा होगा, लेकिन इतिहास बदलते देर नहीं लगती और आज से महाराष्ट्र में शुरू हो जाएगा ठाकरे राज। मुंबई का ऐतिहासिक शिवाजी पार्क तैयार है महाराष्ट्र के नए किंग uddhav thackeray के इस्तकबाल के लिए, उनके स्वागत के लिए और महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री के अभिनंदन में मुंबई की सड़कों पर शिवसेना के पोस्टर की बहार है। अब तक महाराष्ट्र के सबसे कद्दावर ठाकरे परिवार के किसी भी सदस्य की सत्ता में सीधी भागीदारी नहीं थी, लेकिन अब इस परिपाटी से परिवार अलग राह पर चलने वाला है। शिवसैनिक उत्साह से भरे हुए हैं, उनके लिए भी भरोसा करना मुश्किल है, लेकिन आज बाल ठाकरे की कर्मभूमि रहे शिवाजी पार्क से एक नए युग की शुरुआत होने जा रही है और यही आज की सबसे बड़ी हकीकत है। पिता की ताजपोशी की खुशी एक बेटे से बेहतर भला कौन बयां कर सकता है।
ठाकरे परिवार से मुख्यमंत्री बनने जा रहा है, क्या फीलिंग है आपके मन में उसको लेकर?
मुझे लगता है हम पे जिम्मेदारी बढ़ गई है, लोगों की सेवा करने की और एक मौका है और यही मौके को हम आगे लेके जाएंगे।
मी उद्धव बाल केशव ठाकरे, यकीन मानिए आज जब इस आवाज और इन शब्दों की गूंज शिवाजी पार्क से उठेगी तब वहां मौजूद सैकड़ों हजारों शिव सैनिकों का सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। खुद उद्धव भी कई बार ये कह चुके हैं कि बाल ठाकरे को उन्होंने एक दिन महाराष्ट्र में शिवसेना का मुख्यमंत्री बनाने का वचन दिया था।
भाई से जब जब मेरी बात हुई थी तो मैंने उनको यही कहा कि मैं एक ना एक दिन शिवसेना का मुख्यमंत्री बनाऊंगा। ये मेरा वचन मेरे पिताजी को मैंने दिया हुआ है। अगर आपके साथ आकर वो बन सकते तो आपके साथ, नहीं तो आपके बिना।
पहली बार सियासत के ठाकरे परिवार का कोई सदस्य महाराष्ट्र की कमान थामने जा रहा है। कमाल देखिए कि जिस शिवाजी पार्क से पिता बाल ठाकरे ने उन्नीस सौ छियासठ में पार्टी की नींव रखी थी, उसी शिवाजी पार्क से बेटे uddhav thackeray अपने सक्रिय सियासी सफर का रथ चलाने जा रहे हैं। ये सब कुछ एक सपने जैसा है, लेकिन सच है।
हम लोग बहुत खुश है कि उद्धव साहब ठाकरे घराने के कोई अपने पक्ष प्रमुख उद्धव साहब ये मुख्यमंत्री बन रहे। हमारे लिए दिवाली, दसरा, सारे कोई त्योहार इसमें ही आता है।
महाराष्ट्र के सियासी सिंहासन पर अब नया बादशाह बैठने वाला है। हालांकि सत्ता चलाने की राह उतनी आसान भी नहीं होगी, लेकिन जब दशकों पुराने सपने की पूर्णाहुति होती है तो हौसला, हिम्मत और हुनर भी खुद ब खुद साथ जुड़ते जाते हैं। मुंबई से साहिल जोशी, कमलेश सुतार और विद्या के साथ आज तक ब्यूरो।
uddhav thackeray आज से अपना नया सफर शुरू कर रहे हैं, लेकिन इस मुकाम तक पहुंचने से पहले उद्धव के सामने चुनौतियों की भी भरमार थी। लेकिन तीनों सहयोगी दल के सामने उद्धव के नाम पर ही मुहर लगी, क्योंकि तीनों दलों में सर्वमान्य सहमति यही बनी कि शिवसेना सुप्रीमो के पास सभी को साथ लेकर आगे बढ़ने की काबिलियत है।
नाम उद्धव बाल ठाकरे, पिता का नाम बाल केशव ठाकरे, पद शिवसेना के अध्यक्ष। अब तक दुनिया uddhav thackeray का परिचय कुछ इन्हीं शब्दों के साथ सुनती थी, लेकिन कुछ ही घंटों में इन सब के साथ एक और पहचान भी जुड़ने वाली है, और वो है उद्धव बाल ठाकरे, मुख्यमंत्री महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के अठारहवें मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं uddhav thackeray. शिवसेना सुप्रीमो के साथ छह दूसरे नेता भी मंत्री पद की शपथ लेंगे, जिनमें दो शिवसेना, दो कांग्रेस और दो एन सी पी के हैं। मुंबई के सबसे बड़े शिवाजी पार्क में ताजपोशी की तैयारी पूरी हो चुकी है। सियासत के धुरंधरों को शपथ कार्यक्रम में शामिल होने का न्योता भेजा जा चुका है। जो दुश्मन से दोस्त बने उन्हें भी, जो दोस्त से दुश्मन बने उन्हें भी। uddhav thackeray ने ठाकरे परिवार की परिपाटी को तोड़ते हुए सक्रिय सियासत को अपने हाथों में थाम तो लिया है, लेकिन सत्ता की राह में कितने कांटे हैं इसका एहसास उन्हें भी हो चुका है, खासकर तब जब साथ में दो विपरीत विचारधारा वाली पार्टियां चल रही हों, जो अब तक एक दूसरे की धुर विरोधी थी।
खुर्ची, या खुर्चीला मला माहिती आहे की अनेक काटे असतात, अनेक खेळे असतात. खुर्ची, या खुर्चीला मला माहिती आहे की अनेक काटे असतात, अनेक खेळे असतात.
हालांकि तीन दशक के सियासी अनुभव से परिपूर्ण uddhav thackeray में महाराष्ट्र विकास अघाड़ी को आगे ले जाने की क्षमता है, तभी साथी दलों ने भरोसा जताया है। दो हज़ार बारह में बाल ठाकरे के निधन के बाद उद्धव ने पार्टी को आगे बढ़ाया और अब जब स्थिति आई कि कौन बनेगा महाराष्ट्र का अगला मुख्यमंत्री, तो शिवसेना, कांग्रेस और एन सी पी में सबकी सहमति की सुई उद्धव पर ही जा टिकी। वजह भी साफ है, उद्धव ही ऐसे हालात में एन सी पी और कांग्रेस को साथ लेकर सरकार बना सकते थे और पांच साल तक महाराष्ट्र की सरकार चला भी सकते हैं। उद्धव को तीस साल से भी ज्यादा का सियासी अनुभव है। तीसरी बात यह है कि उद्धव के सीएम बनने से बाकी दोनों दलों के वरिष्ठ नेताओं को उनके साथ या अधीन काम करने में असहजता महसूस नहीं होगी। उद्धव की काबिलियत का ही भरोसा था कि जिसके बूते उनके फायर ब्रांड प्रवक्ता संजय राउत न जाने कितनी बार कह चुके थे कि अगला मुख्यमंत्री बनेगा तो सिर्फ और सिर्फ शिवसेना का ही।
मुख्यमंत्री कौन बनेगा इस पर सवाल है कि क्या uddhav thackeray.
मैंने इतना ही कहा, मुख्यमंत्री शिवसेना का बनेगा और मैं इतना ही कहता हूं, पूरी महाराष्ट्र की जनता की इच्छा है और लाखों शिवसैनिकों की भावना है कि उद्धव ठाकरे साहब मुख्यमंत्री बने और हमें विश्वास है वो हमारी भावना की आदर करें। डेफिनेटली उद्धव ठाकरे साहब अगले मुख्यमंत्री होंगे।
नई तारीख, नया किरदार, नई जिम्मेदारी, नई चुनौतियां और नया सफर। उद्धव बाल ठाकरे नए रास्ते पर निकल पड़े हैं। मुश्किलें कई होंगी, लेकिन जिस तरीके से तीन दलों ने साथ चलने का फैसला किया है, उसे वक्त की कसौटी पर खुद को साबित करने का भरोसा भी होगा। अशोक सिंघल, साहिल जोशी और कमलेश सुतार के साथ आज तक ब्यूरो।
uddhav thackeray आज से अब तक की अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी जिम्मेदारी उठाने जा रहे हैं। उनके सामने पिता बाला साहब ठाकरे की वैभवशाली विरासत को आगे बढ़ाने की भी चुनौती होगी, जिसने बाल ठाकरे समेत शिवसेना को खास पहचान दिलाई। उद्धव के सामने चुनौतियों का अंबार भी है, लेकिन साथ ही उन्हें हराने का एक मौका भी।
उन्नीस जून उन्नीस सौ छियासठ में बाल ठाकरे ने मुंबई में शिवसेना बनाई थी।
माझ्या प्रत्येक शिवसैनिकाच्या हातामध्ये मला स्टेनगन द्यावीच लागेल. जिथून मिळेल तिथून मी घेईन, पण मात्र त्या शत्रूशी मुकाबला केल्याशिवाय स्वस्थ बसणार नाही.
शिवसेना की छवि एक कट्टर हिंदू राष्ट्रवादी संगठन के तौर पर सामने आई और बाला साहिब को हिंदू हृदय सम्राट के नाम से जाना गया। हालांकि पार्टी स्थापना के बाद शुरुआती सालों में बाल ठाकरे को उतनी कामयाबी नहीं मिली, लेकिन उन्नीस सौ पचानवे में पहली बार शिवसेना ने बीजेपी के साथ मिलकर महाराष्ट्र में सरकार बनाई। हालांकि जिस एनसीपी और कांग्रेस के साथ आज शिवसेना सरकार बनाने जा रही है, उन्हें बाल ठाकरे ने अपने सियासी सफर में जमकर कोसा था, बार बार कोसा था।
सोनिया गांधी और ऐसे कोई कंपैरिजन भी नहीं हो सकते शरद पवार सोनिया गांधी के बारे में। सोनिया गांधी आफ्टर ऑल ये इम्पोर्टेड स्टफ है और शरद पवार तो इधर का ही है।
आज बाला साहेब नहीं हैं और शिवसेना की बागडोर उनके बेटे uddhav thackeray के हाथों में है। शायद यही वजह है कि सियासत के मायने और सत्ता के शिखर तक पहुंचने के रास्ते में भी बदलाव हो चुका है। विधानसभा के नतीजों के बाद बीजेपी से बिगड़ते रिश्तों के सफर के बीच उद्धव ने खुद कहा था कि बाला साहेब का सपना था कि एक दिन महाराष्ट्र में शिवसेना का सीएम हो और अब वो सपना पूरा करने का वक्त आ चुका है। हालांकि ये अलग बात है कि ये सपना बीजेपी के साथ नहीं बल्कि चौबीस अक्टूबर से पहले तक धुर विरोधी रही एनसीपी और कांग्रेस के साथ पूरा होने वाला है।
उद्धव और शिवसेना का एन सी पी कांग्रेस से रिश्ता अब तक इसलिए भी बेमेल लग रहा था क्योंकि सिर्फ बाल ठाकरे ही नहीं, uddhav thackeray भी न जाने कितनी बार इन दो पार्टियों पर जहर उगल चुके थे। चुनाव से पहले तक भी इनके लिए एन सी पी कांग्रेस दुश्मन नंबर एक जोड़ी थी। खैर, अब बात उस गुजरे दौर से आगे बढ़कर एक नई सियासी सफर की शुरुआत की ओर बढ़ चली है। कहते हैं कि सियासत में भी क्रिकेट की तरह कब पासा पलट जाए कोई नहीं जानता। महाराष्ट्र की मौजूदा दशा उसी का सबूत पेश कर रही है। दोस्त अब दुश्मन बन चुका है।
बीजेपी ऑप्शन मैंने खत्म केलेला है, ये बीजेपी ने किया है। मैंने तो पहले लोकसभा के पहले भी मैं अलग जा रहा था, बीजेपी सामने से आई, मैंने भी उनके भावना का आदर किया, सम्मान किया और तब पूरे देश में एक ऐसा माहौल था कि बीजेपी की सरकार नहीं आएगी, ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ, दो सौ दस, दो सौ बीस सीटें आएगी और उस अंधेरे में मैं उनके साथ गया था।
जो कल तक दोस्त थे आज अलग होने के बाद यही कह रहे हैं कि बना लो सरकार, लेकिन महाराष्ट्र के लिए ये अच्छा नहीं होगा।
एन सी पी भी शिवसेना के विचारों से तालमेल नहीं रखती। <coughs> तो विचार और सिद्धांतों के आधार पर ये अलायंस नहीं हुई है, ये अपॉर्चुनिज्म की अलायंस है और ये टिके नहीं, टिकेगी नहीं और महाराष्ट्र में स्थिर सरकार भी नहीं दे पाएगी। ये एक प्रकार से महाराष्ट्र का काफ़ी इसमें नुकसान होगा अगर होती है तो। और मुझे लगता है कि महाराष्ट्र के लिए निश्चित रूप से अस्थिर सरकार ये महाराष्ट्र के लिए अच्छी बात नहीं होगी।
uddhav thackeray को पिता बाल ठाकरे ने जनवरी दो हज़ार तीन में शिवसेना का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया था और जनवरी दो हज़ार तेरह में बाला साहिब की मौत के बाद उद्धव पार्टी सुप्रीमो बने। शिवसेना की विरासत को आगे बढ़ाने का जिम्मा अब उद्धव और आदित्य के कंधों पर है। हाँ, ये जरूर है कि अब इस रास्ते में दोनों को उस कसौटी से गुजरना होगा जिससे अब तक इनका सामना नहीं हुआ है। आज तक ब्यूरो।
ठाकरे परिवार से पहली बार कोई महाराष्ट्र की गद्दी पर बैठने जा रहा है, लिहाजा शिवसेना में जबरदस्त उत्साह है। उन्नीस सौ छियासठ में जिस पार्क में बाल ठाकरे के नेतृत्व में शिवसेना की पहली रैली हुई थी, उसी शिवाजी पार्क में तिरपन साल बाद उनकी विरासत के उत्तराधिकारी uddhav thackeray मुख्यमंत्री की शपथ लेंगे। भव्य आयोजन की तैयारी है। मंत्रिमंडल गठन पर जबरदस्त मंथन है। इस समय महाराष्ट्र की राजनीति उस मोड़ पर आ खड़ी हुई है जहां से सत्ता के सक्रिय खेल में ठाकरे राज का आगाज होता है।
क्या आप कभी मुख्यमंत्री बनेंगे?
ये सपना आज तक मैंने कभी देखा नहीं, सचमुच नहीं देखा है।
देखा नहीं है, किस्मत के ऊपर विश्वास करते
किस्मत का सवाल नहीं, मैं मेरे जो मेरे प्रयत्न है उसके ऊपर मेरा भरोसा होता है।
हैं। अगर आपको सरकार बनाने के लिए शरद पवार की जरूरत पड़े, क्योंकि बाला साहब ने कहा था शरद पवार को प्रधानमंत्री बनना चाहिए, तो आपको जरूरत पड़े तो आप उनकी उनकी नहीं अगर पड़ी जरूरत तो।
<laughs> नहीं, नहीं पड़ेगी, नहीं पड़ेगी, नहीं पड़ेगी, नहीं पड़ी ना, नहीं पड़ेगी।
समय बदलता है, सोच बदलती है, इंसान बदलता है और किस्मत भी बदल जाती है।
Shiv Sena, Rashtrawadi Congress, Indian National Congress और सारे जो हमारे घटक दल है, फिर उसमें समाजवादी पार्टी है, शेतकरी संगठना है, सारे जो राजू शेट्टी जी है, सब इन्होंने साथ में आकर उद्धव ठाकरे साहब को महाराष्ट्र विकास आघाड़ी, महाविकास आघाड़ी के नेता चुने गए। सीएम पद के लिए उनको चुना गया है। राज्यपाल महोदय ने हम पे एक हमें आज समय देकर सरकार स्थापना की एक चांस दी है। हम खरे ठहरेंगे। मुझे ये लगता है कि आज हम सभी साथ जब यहाँ आए, आपके आशीर्वाद लेने आए हैं, सभी जनता के आशीर्वाद लेने आए हैं और महाराष्ट्र को आगे लेके जाने के लिए आए।
पूरी खींचतान बाला साहेब की विरासत की विवेचना की है तो उद्धव का सीएम बनना उनका नहीं, बाला साहेब का ही सपना सही।
कि अमित भाई से जब जब मेरी बात हुई थी तो मैंने उनको यही कहा कि मैं एक ना एक दिन शिवसेना का मुख्यमंत्री बनाऊंगा, ये मेरा वचन मेरे पिताजी को मैंने दिया हुआ है। अगर आपके साथ आकर वो बन सकते तो आपके साथ, नहीं तो आपके बिना।
एक तरफ समझौतों के साथ तीस साल पुरानी दोस्ती थी, दूसरी तरफ सत्ता के सिंहासन के साथ नए समझौतों का आह्वान था। उद्धव ने समझौतों की दोस्ती को दरकिनार किया और नई दोस्ती के साथ समझौता कर लिया। सात साल पहले जब बाला साहब ठाकरे का निधन हुआ था, तब किसने सोचा था कि उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनेंगे? शिवसेना, कांग्रेस, एन सी पी एक फ्रेम में नजर आएंगे। सात सालों का किस्सा भी अगर छोड़ दें तो चंद महीनों पहले महाराष्ट्र विधानसभा चुनावों तक कौन सोच सकता था कि उद्धव ही महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनेंगे। चंद महीने पहले की भी बात अगर छोड़ दें तो चंद घंटों पहले जिस तरह बीजेपी ने फडणवीस को मुख्यमंत्री वाली चाल चल दी थी, कौन कह सकता था कि उद्धव का सीएम बनना संभव हो पाएगा।
अब बहुमत के लिए जितने विधायक चाहिए उतने भारतीय जनता पार्टी के पास नहीं है और इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने यह निर्णय लिया कि हम सरकार नहीं बनाएंगे, हम इस्तीफा देंगे।
और उस दृष्टि से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मैं स्वयं माननीय राज्यपाल जी के पास जाने वाला हूं।
के खिलाफ सीरियस एक्शन लेगी। ये माना जा सकता है कि उनको पार्टी से निष्कासित भी किया जा सकता है। अब देखना यह होगा कि पार्टी उनको निष्कासित करती है या फिर उनके ऊपर कौन सा बड़ा एक्शन लेती है जिससे साध्वी प्रज्ञा से पार्टी अपने आप को अलग रख सके।
क्या साध्वी प्रज्ञा ठाकुर की कोई प्रतिक्रिया आ पाई है? क्या वो अपने इस बयान को लेकर कुछ कह रही हैं?
देखिए, कल हम साध्वी प्रज्ञा के जो उनको सरकारी आवास मिला है वहां गए थे। उन्होंने कहा था कि उन्होंने जो है वो उधम सिंह को लेकर बयान दिया था, ना कि नथुराम गोडसे को लेकर। लेकिन उन्होंने ना हमको ऑफ रिकॉर्ड बोला, ऑफ रिकॉर्ड बातचीत में तो ये बोला था, उन्होंने कहा था मेरा ऑन रिकॉर्ड यही है और थोड़ी देर में मैं अपना वीडियो जो है, अपना क्लैरिफिकेशन वो ट्विटर हैंडल पर डाल दूंगी। उसके बाद भी हम लोग इंतजार करते रहे कि साध्वी प्रज्ञा की तरफ से जो है वो उनके ट्विटर हैंडल पर क्लैरिफिकेशन आए, लेकिन नहीं आया। और अब पार्टी की तरफ से उनके ऊपर एक्शन लेना ये बताता है कि पार्टी ने उनकी गलती को माना है और उनके खिलाफ पार्टी एक्शन।
जी शुक्रिया हिमांशु। हालांकि इस बयान को एक्सपंज कर दिया गया था संसद की कार्रवाई से, लेकिन उसके बावजूद बयान जिस संदर्भ में था उसे लेकर बहुत बवाल बढ़ा और उसके बाद अब बीजेपी ने अपनी तरफ से ये एक्शन लिया है।